समारोह में जो कांग्रेस पार्टी के सोनिया गांधी को, मल्लिकार्जुन खड़गे को निमंत्रण मिला था, अधीर रंजन चौधरी को, उन्होंने कहा कि हम इसलिए नहीं जा रहे हैं कि यह बीजेपी का प्रोग्राम है, आरएसएस का प्रोग्राम है। आपका क्या मानना है?
मुझे लगता है कि जो कांग्रेस पार्टी का एलिगेशन है इसमें बिल्कुल तथ्य नहीं है। ये प्रोग्राम रिलीजियस प्रोग्राम है और बाबा साहब अंबेडकर जी के संविधान ने सभी धर्मों को अपना अपना अधिकार दे दिया है। उसी तरह मतलब जो हिंदू समाज के लोग हैं उनका सेंटिमेंट था कि अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए और राम मंदिर को डिमोलिश करके मुगलों ने मतलब वहाँ मस्जिद बनाई थी। ये पूरा इतिहास था और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने पूरा स्टडी करके वहाँ का उत्खनन होने के बाद वहाँ एक पुरातत्व डिपार्टमेंट के मुस्लिम अधिकारी ने ही पूरे प्रूफ दिखाए कि भाई यहाँ पहले राम मंदिर था और इसीलिए सभी लोगों की बात सुनकर सुप्रीम कोर्ट ने उस डिस्प्यूटेड जगह पर राम मंदिर पहले था और राम मंदिर होना चाहिए, इसीलिए उन्होंने जजमेंट दे दिया था। उसके बाद अभी राम मंदिर बन चुका है और ये कोई मतलब बीजेपी का प्रोग्राम नहीं है, ये कोई आरएसएस का प्रोग्राम नहीं है, ये प्रोग्राम है जो राम मंदिर ट्रस्ट है उन्होंने प्रोग्राम रखा गया है और सभी पार्टी के सभी धर्म के लोगों को वहाँ बुलाया है, हिंदू धर्म के लोगों को भी काफ़ी बुलाया है। पर कांग्रेस पार्टी मतलब इसी तरह का बहाना कर रही है, तो मुझे लगता है कि भाई उनको कोई ना कोई तो बहाना चाहिए था, उनको इस प्रोग्राम में नहीं जाना था। उनको नरेंद्र मोदी जी का मुंह देखना उनको अच्छा नहीं लगता है। पूरी दुनिया को नरेंद्र मोदी अच्छे लगते हैं, बहुत बड़े पॉपुलर लीडर लगते हैं, लेकिन इतना पॉपुलर लीडर बने हुए नरेंद्र मोदी जी को साथ देने के बजाय इनको हमेशा विरोध करने की भूमिका लेते हैं। तो इसीलिए मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी ने निमंत्रण अगर आया था आदरणीय सोनिया गांधी जी को, उसके बाद खड़गे जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं और अधीर रंजन चौधरी जी मतलब लोकसभा के पार्टी के लीडर भी है, नेता भी है अपोजिशन, तो तीनों को निमंत्रण मिला था, उन्होंने जाने की आवश्यकता थी, लेकिन उन्होंने टालम टाल की है और इसका जवाब आने वाले चुनाव में जनता उनको देगी, ऐसा मुझे लगता है।